आज हम आए हैं राजपोर्ट राजपोर्ट गुजरात में एमजी के शोरों में और आज हम बात करेंगे एमजी हेक्टर प्लस के बारे में जिसका सीधा मुकाबला होने वाला है हुंदाई ग्रेटा जीब कमपास और ताटा हेरियर जैसी गड़ियों से जिसका स्थाइब करेंगे यारे उास ज्वा कि शाईब प्राइस की बात करें तो इसमें आपको डीजल स्टार्ट होता है 14,43,800 से लेके 18,53,800 और पेट्रोल में आपको मिलने वाले आए 13,48,800 से 18,20,800 तर शार्प 18,53,800 रोगे स्मार्ट डीजल 17,14,800 सुपर 15,64,800 स्टाइल 14,43,800 पेट्रोल में शार्प आपको मिलेगा 18,20,800 शार्प हाइब्रीड आपको मिलेगा 17,28,800 स्मार्ट आपको मिलेगा 16,64,800 स्टैल आपको मिलेगा 13,48,800 बात करें अब फ्रंट की तो फ्रंट में आपको मिलने वाला है ब्रोड ग्रिल जो मुझे बहुती पसंद आया और उसमें आपको मिलने वाला ये बड़ा सा एक M.G का लोगो M.G के लोगो के नीचे ही आपको मिलने वाला है बड़िया सा केमेरा पुरानी हेक्टर में एक साइट से एक क्रॉम आया करती थी जो नई हेक्टर प्लस में उन्होंने निकाल दी है जो निकलने के बाद उसे एक और मस्कुलर सा लुक देती है MG Hector Plus में आपको Daylight Running मिलने वाली है Foglight जो मिलने वाली है वो Halogen मिलने वाली है और इसकी Headlight की बात करें तो Headlight इसमें आपको मिलेगी Projector Halogen जब MG Hector Plus की Light जलती है पूरी तब इस तरह से आपको View नजर आएगा जो एक बहुत ही खुबसूरत दिखता है Wheelbase आपको इसमें मिलने वाला है 2750 mm का और इसकी जो Ground Clearance है वो 192 mm की है MG Hector Plus में जो आपको टायर मिलने वाले हैं वो है 215,60 और शत्रा MG Hector Plus 1.5 पेट्रोल में मिलने वाला है आपको 1451 CC का 4 Cylinder Engine जो Power Generate करता है 141 bhp 5000 rpm पर जो टोर्क जनरेट करता है 250 mm 600 rpm और उसका जो माइलेज रहने वाला है वो 12-14 और डीजल की बात करें डीजल में आपको मिलने वाला है 1956 CC 4 Cylinder Engine जो पावर जनरेट करता है 168 bhp पर 3750 rpm और जो टोर्क जनरेट करता है 350 mm पर 1750 rpm जिसमें आपको माइलेज मिलने वाली है सोला से सत्रा था फ्यूल टेंक इसमें मिलेगा आपको साथ लिटर में आपको रियर में भी मिलेगा मौरिस गेरिज का लोगो यह है रियर सेंसर कि एमजी हेक्टर प्लस की जो की है वह मुझे बहुत ही पसंद आई इसमें लोक अनलोक और बूट स्पिस का बटन दिया हुए और यह क्रीमियम लुक देता है जैसे ही गाड़ी को अनलोक करते हैं तो इसके ओवर्यूम अपने आपी खुल जाते हैं एमजी हेक्टर में आपको मिलने वाला है बहुत ही बढ़िया टच स्क्रीन डिस्प्ले का म्यूजिक सिस्टम जिसमें आपको फोन कनेक्ट करने की कुछ भी जरू नहीं है अगर आपको ओनलाइन गाने सुनने हैं तो इसमें और लेड़ी पहले से ही गाना एप इंस्टल किया हुआ है जिसे आप ओनलाइन सौंग सुन सकते हैं वह भी अपना मॉबाइल कनेक्ट किये बिगर में आपको मिलने वाले हैं फोर स्पीकर और फोर ट्वीटर्स इसकी साउंड कॉलेटी बहुत ही बढ़िया है जिससे आपको म्यूजिक सिनने में और भी मजह आता है एमजी हेक्टर में आपको मिलने वाला है सेटेलाइट केमेरा जिससे मिलती है आपको अपनी गाड़ी की एक्क्यूरेट पोजिशन्स 360 डिग्री में आपको मिल जाता है अपनी गाड़ी का पूरा व्यू जिससे आप रियर फ्रंट दाय बाय अपनी गाड़ी का पूरा लोकेशन देख सकते हैं M.G.Hector Plus में आपको मिलने वाला तेलंट टेलीजिकूप स्टेरिक्स जिससे है अपनी हाइट के एक्क्यूरेट एक्जस्ट कर सकते हैं music system आप यहां से control कर सकते हैं cruise control आप यहां से एक्जस्ट कर सकते हैं और इसमें भी मिलने वाला आपको बड़ा सा M.G. का लोगो बात करें MG Hector की interior की तो इसमें आपको interior भी बढ़िया quality का मिलने वाला है डॉर्स में ब्लेक कलर का यूज़ किया हुआ है और बटन की बात करें तो बटन भी इसमें बहुत ही premium quality के है साथी में आपको मिलने वाला है यहां पे Morris garage का logo बात करें सीटिंग की तो यहां पर आपको मिलने वाली है एक्जेस्टेबल सीट एमजी हेक्टर प्लस में आपको मिलने वाली है दोनों फ्रंट सीट इलेक्ट्रोनिक एक्जेस्टेबल यहां पर आप अपने हिसाब से एक्जस्ट कर सकते हैं फ्रंट बैक रियर फोरवर्ड यह है रियर की सीटे और रियर में भी आपको मिल सकता है से एसी का वेंट इम址 हेक्टरë फ्रंट से भी अपने एसी को कंट्रोल कर सकते हैं यह है इसके रियर's के बटन जिसे आप अपना एसी कंट्रोल कर सकते हैं यह पुरा पिछे तक आता है इंडिया मे एंगों ने पहले डेबू किया था एम जी हेक्टर से उसके बाद इसके दूसरी गाड़ी आई एम जी जैडियोस इवी जो एक लेक्ट्रोनिक विकल थी अब जो आ रही हैं जी हेक्टर प्लाज जिसकी लॉंचिंग डेट 13 जूलाई थी एम जी हेक्टर में मिलने वाले फीचर्स में एक फीचर्स ये भी है कि आपके पास अगर सामन ज्यादा है तो आप बूट के निचे अपने पाउं से स्वाइब कीजिए उसका बूट अपने आप खुल जाएगा इसमें आपको इतना सा ही बूट स्पेस मिलता है अगर आपके पास लगेश ज्यादा है तो आप इसकी थेरो वाड़ी स्रीट फोल्ट करके बूट स्पेस पढ़ा सकते हैं XLम, Mghektra Plus में आपको मिलने वाले है दो से लेकर और ब्रेकिंग शिस्टम में मिलने वाला है ABS with EBD बेक असिस्ट इलेक्ट्रोनिक mobility प्रोग्रम लेंथ आपको मिलने वाली है MgHsa Plus में 4720 mm की और इसमें I मिलने वाली है आपको 1835 mm की और उसकी जो हाइट रहने वाली है 1760 mm की